Hello friends, welcome to back my YouTube channel. तो मैं आज इस वीडियो में बात करूंगा L&T की जो नई हायरिंग है, अभी L&T की नई हायरिंग आई है diploma holders के लिए, जो freshers हैं, तो काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ है सबके लिए। सिविल वाले, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, IT और इंस्ट्रूमेंटेशन कंट्रोल और कंप्यूटर साइंस, ऑटोमोबाइल, मतलब मैकेनिकल की सारी ब्रांचेस के लिए है। तो diploma freshers holders के लिए, और वो मैटर नहीं करता, किसी भी polytechnic के हो सकते हैं बच्चे और वो इसको आराम से अप्लाई कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आपको बता देता हूँ इसको कैसे अप्लाई करेंगे, तो वीडियो लास्ट तक देखना ताकि आप सही से इसको पूरी तरीके से अप्लाई कर पाएँ। और हाँ, इस फॉर्म को फिल करने में कोई चार्जेस नहीं लगेंगे और इस फॉर्म का लास्ट डेट है 5 अप्रैल तक, ठीक है। 5 अप्रैल से पहले आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इस फॉर्म का जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में दे दूंगा। तो इस फॉर्म को ओपन करते ही उसमें जो उनकी क्राइटेरिया होती है, एलिजिबिलिटी वगैरह सब कुछ, उसमें हम फॉर्म ओपन करते सब कुछ लिखा मेंशन रहेगा। तो हम उसको पहले लिंक ओपन करते हैं, फिर उसके बाद मैं आपको बताता चलता हूँ। और वीडियो को लास्ट तक देखना ताकि आप सही तरीके से अपने फॉर्म को अप्लाई। लिंक पे क्लिक करते ही आपके सामने ये फेस ओपन हो जाएगा, ठीक है। फिर हम स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे, करियर्स में कैंपस रिक्रूटमेंट पे क्लिक करेंगे, उसके बाद खुल जाएगा diploma engineers training, click for apply, ठीक है। वहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो फिर हमारे सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होके आएगा। हाँ, तो एप्लीकेशन फॉर्म में जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया लिखी है आपके 3 साल, ठीक है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में 3 years 6 semester diploma course full time के लिए, ठीक है। जो आपकी क्वालिफिकेशन होगी वो 30 जून से पहले हो जानी चाहिए। जो रिजल्ट्स आपके आएंगे तब तक आप मतलब कि सिक्स सेम अपना एग्ज़ाम दे लो, ठीक है। और इसमें आपकी जो एग्रीगेट परसेंटेज होनी चाहिए सिक्सटी प्लस, हाँ सिक्सटी प्लस होनी चाहिए, नो बैकलॉग होना चाहिए, ठीक है, कोई बैकलॉग नहीं होना चाहिए। आपकी जो डेट ऑफ बर्थ होगी 2001 से 2005 तक है, इसमें लिखा हुआ है 1 तारीख सातवां महीना 2001 एंड 30 तारीख छठवां महीना 2006 तक। बेसिक डिटेल्स में अपनी प्रोफाइल फ़ोटो अपलोड करनी है, अपना स्टेट और डिस्ट्रिक्ट, नाम as per Aadhaar, Aadhaar number, email ID भरना है, फिर मोबाइल नंबर डालना है, date of birth, gender, tenth के आपके जो परसेंटेज हैं, ट्वेल्थ के, फिर college name, qualification, discipline, year of passing भरेंगे, ठीक है, डिसिप्लिन is required है। और आपके diploma मार्क्स है जो fourth sem, fifth sem, third sem के, फिर उसके बाद एग्रीगेट आप मार्क्स डालेंगे। नंबर ऑफ बैकलॉग, अगर आपकी बैकलॉग होगी तो उसमें ऑप्शन में डाल देना, नहीं होगी तो नहीं डालना। कॉलेज टाइप आपका जो भी यूपी बीटी होगा, मोड ऑफ स्टडी में रेगुलर आएगा। फिर जो रिज्यूम लिखा उस पर आप पीडीएफ फॉर्म में रिज्यूम अपलोड करोगे, 2 एमबी तक होना चाहिए। फिर उसके बाद डिक्लेरेशन में आपको तीनों पे क्लिक करने के बाद अप्लाई, अप्लाई कर देना है, ठीक है। उसके बाद अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो अपने फ्रेंड्स तक काफ़ी ज़्यादा शेयर करें ताकि वो भी इस फॉर्म को अप्लाई कर पाए, क्योंकि आपके पास काफ़ी अच्छा मौका है L&T में जाने का। तो इतना ही, इसके लिए thank you so much.
और हाँ, वीडियो को सब्सक्राइब करना ना भूलें।